अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में Jawazat की तरफ से एक बहुत ही अच्छी अपडेट आई है। जो भाई अभी नए नए Saudi Arabia आए हैं या जो आने वाले हैं उनको ये अपडेट जानना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी अपडेट जो है वो GACA की तरफ से एक सर्कुलर जारी किया गया है और उस सर्कुलर में GACA ने क्या कहा है वो भी मैं आगे आपको वीडियो में बताऊँगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो जो सबसे पहली अपडेट है मैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो शुरुआत में जब आते हैं Saudi Arabia तो वो परेशान हो जाते हैं, या तो उनके मन मुताबिक का काम नहीं मिलता है या तो जो काम वहाँ पर बताया जाता है वो काम यहाँ पर आके उनको नहीं मिलता है। इसके अलावा भी बहुत सारे मसले होते हैं शुरुआत में और बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे इस बारे में पूछ भी रहे थे। तो चलो अच्छा हुआ कि Jawazat की तरफ से एक अपडेट आ गई, तो मैं इसके बारे में आप लोग को बता दूंगा, तो शायद आपका जवाब जो है इसी में आपको मिल जाए। तो Jawazat की तरफ से कहा गया है अगर कोई अपने देश से काम करने के लिए Saudi Arabia के अंदर आता है तो शुरुआत के तीन महीने जो होते हैं ये ट्रायल पीरियड होते हैं, टेस्टिंग के पीरियड होते हैं। इस पीरियड में आपको आपका इकामा भी नहीं मिलता है क्योंकि आपका जो पासपोर्ट होता है उस पर ऑलरेडी तीन महीने का वीज़ा लगा हुआ रहता है। तो हमेशा यहाँ पर ऐसा ही होता, अक्सर ऐसा ही होता है कि जो अकामा होता है वो आपका तीन महीने के बाद ही मिलता है, यानी जो आपका ट्रायल पीरियड है उसके बाद ही मिलता है। ऐसे में Jawazat की तरफ से कहा गया है कि अगर आपका जो है आपके कफ़ील के साथ या आपकी कंपनी के साथ नहीं जम रहा है, आपसे काम ज़्यादा लिया जा रहा है या सैलरी वगैरह टाइम पे नहीं दी जा रही है और या और भी प्रॉब्लम हो सकती हैं, जैसे आपकी कंपनी के साथ में आपका व्यवहार ठीक नहीं है या कफील का जो है आप आपके साथ आपका व्यवहार ठीक नहीं है, तो अगर आप काम नहीं करना चाहते हैं तो तीन महीने के अंदर जो है आप अपने काम से मना कर सकते हैं। ऐसे में आपका जो है Final Exit लग जाएगा और आप वापस चले जाएंगे अपने देश। लेकिन इसमें आप एक बार सोच समझ लीजिएगा, क्योंकि अगर एक बार Final Exit लग गया तो फिर वो वापस नहीं होगा, आपको वापस अपने देश जाना ही पड़ेगा। इसके अलावा मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि अगर किसी का Final Exit लग गया है तो देखिए Final Exit लगने के बाद में साठ दिन का आपके पास टाइम रहता है, आप साठ दिन तक इस देश में रह सकते हैं। नॉर्मली जो Final Exit लगता है आम लोगों को जो बहुत पहले से है, जिनका इकामा बना हुआ, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और फिर अगर आप चाहते हैं कि आपका जो है Final Exit cancel हो जाए तो उस कंडीशन में आपका इकामा वैलिड होना चाहिए, एक्सपायर नहीं होना चाहिए, नहीं तो वहाँ पर भी आपका जो है Final Exit cancel नहीं होगा। क्योंकि ऐसा होता है, एक महीना इकामा वैलिड रहता है, उसी में जो है Final Exit लग जाता है, फिर किसी वजह से आदमी रुक जाता है, अकामा जो है एक्सपायर हो जाता है, और उसके बाद अगर आप चाहो कि एग्जिट कैंसिल हो जाए तो नहीं होगा, फिर आपको आपका इकामा रिन्यू करना पड़ेगा, जो फीस होती है वो देना पड़ेगा, उस, उसके बाद में ही वो कैंसिल होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो Jawazat की इस अपडेट के बारे में शायद आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। और दूसरी अपडेट GACA की तरफ से है। GACA की तरफ से एक जो है सर्कुलर जारी किया गया है जो कि गोल्ड को लेकर के है, रियाल को लेकर के है।
या यानी कोई भी महंगी जो है मेटल वाली चीज़, धातु जो महंगी सोना चांदी हीरा मोती, इसको लेकर के है कि एक आदमी अगर अपने देश जा रहा है सऊदी अरबिया से तो कितनी अमाउंट में रियाल कैश में ले जा सकता है या कितनी कीमत तक का सोना अपने देश ले जा सकता है। तो सऊदी हुकूमत का यही कानून था अभी तक कि आप साठ हज़ार रियाल कैश या उतनी ही कीमत का आप सोना यहाँ से ले जा सकते थे, जिसको एयरपोर्ट पर मौजूद कस्टम के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं होती थी। तो अभी भी अगर आप इतना लेके जाते हैं साठ हज़ार रियाल कैश या साठ हज़ार रियाल वैल्यू का सोना, तो भी आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा लेकर के जाते हैं, साठ हज़ार रियाल से ज़्यादा कैश लेके जाते हैं या साठ हज़ार रियाल तक का सोना उससे ज़्यादा लेकर के जाते हैं, तो वहाँ पर जो कस्टम डिपार्टमेंट है वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। अगर नहीं देंगे और चेकिंग में पकड़े गए तो आपके ऊपर भारी जुर्माना लग जाएगा। और GACA ने जितनी भी एयरलाइंस हैं, चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, सबको ये नोटिस दे दी है। लेकिन यहाँ पर आप ये नहीं सोचना कि मैं साठ हज़ार रियाल कैश लेके इंडिया जा सकता हूँ या साठ हज़ार रियाल तक का सोना मैं इंडिया ले जा सकता हूँ। देखिए, यहाँ की गवर्नमेंट ने इतना अलाउ किया है, आप ले जा सकते हैं, लेकिन आप जब इंडिया जाएंगे तो वहाँ एयरपोर्ट पर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि वहाँ का कानून कुछ और है। तो थोड़ी सी जानकारी मैं वहाँ के बारे में भी आप लोग को बता दे रहा हूँ। तो अगर आप इंडिया जा रहे हो और सोना लेकर के जा रहे हो, चाहे तो आप दुबई से जा रहे हो, चाहे कतर से जा रहे हो, या आप गल्फ़ के किसी भी या किसी भी कंट्री से आप जा रहे हो, तो जो वहाँ का कानून है वो ये कहता है कि एक अगर औरत है तो वो एक लाख तक का सोना ले जा सकती है जेवर के रूप में, और अगर मर्द है तो पचास हज़ार तक का सोना वो ले जा सकता है। और ये चीज़ बच्चों के लिए भी है, यानी अगर कोई बच्ची है, लेडीज़ है, बच्ची है, तो वो भी उतनी ही कीमत का सोना कैरी कर सकती है, ले जा सकती है, यानी एक लाख का। और अगर कोई लड़का है एक साल के ऊपर तक का, तो वो भी पचास हज़ार तक का सोना अपने साथ ले जा सकता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि वो ज्वेलरी के फॉर्म में होना चाहिए, यानी जेवर वगैरह जैसे होता है, भाई कान की बाली हो गई, चैन हो गया, बैंगल्स हो गई, तुम्हारे कंगन वगैरह, इस तरह का ले जा सकते हो। लेकिन बिस्किट और कॉइन्स इस तरह का सोना ले जाने के लिए अलाउ नहीं है इंडिया के अंदर, उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। ले जाने वाले ले गए हैं, लेकिन अगर पकड़े जाएंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो शायद आपकी समझ में आ गया होगा कि यहाँ की गवर्नमेंट ने तो अलाउ किया है कि साठ हज़ार रियाल कैश आप ले जा सकते हैं या साठ हज़ार रियाल तक की कीमत का आप सोना ले जा सकते हैं, लेकिन हमारे देश की गवर्नमेंट ने इसके लिए अलाउ नहीं किया, उस पर आपको कस्टम टैक्स देना पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। इसके अलावा अगर किसी का कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकता है, मैं उसको बताने की पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।